लगभग दो साल से अधिक समय तक निराहार रहकर नर्वदा के संबर्धन और सरक्षन के लिए संत दादा भाई गुरू इन दिनों नर्वदा परिक्रमा पर है गुरूबार को दादा भाई का आगमन मा नर्वदा के नाविकुंड नेमावर पर हुआ संत दादा भाई मा नर्वदा की शरक्षन, संबर्धन और मा नर्वदा को स्वच निर्मल बनाने के लिए किसानों को रासायन मुक्त खेती और पेड़ लगाने का संदेश लेकर लगभग 150 परिक्रमा बाश्यों के साथ मानर्वदा की परिक्रमा कर रहे हैं संत दादा भाई का नर्मदा तटी गाउं में मानर्वदा के प्रती जागुता के संदेश को लेकर प्रवचन भी हो रहे हैं संत दादा भाई प्रती दिन लगभग 25 से 30 किलोमेटर की यात्रा निराहार कर रहे हैं संत दादा भाई बताते हैं कि मा नर्वदा के जल में इतनी सक्ति है कि मैं दो वर्सों से अधिक समय तक सिर्फ जल और बायू गरहन कर ही इस परिक्रमा कुक कर रहा हूँ नर्मदा परिक्रमा के दोरान संत दादा भाई जिन जिन गाउं से होकर गुजर रहे हैं भक्तों की भीड उनके दर्सन के लिए जूट रही है और उनसे आशिर बात कर अपने जीवन को धन्ने बना रही है देखिए खातेगाउवले.com की विशेश रिपोर्ट जब से कटना चालू किया है रोग और फैलेगी नहीं फैलेगी लिए इसका डाल कटा तुमारा दिमाग फिरा दाओ भरगी मर्यादा खटा जब दिमाग काम करना बन ये दिमाग को उर्जा देता शक्ती देता ही चीज़ है दिमाग के लिए है खंडा करती है इसको कारते तो जादर दिमाग घरम होगा तुमारा और लड़का बच्चों का जब से धीवर बरवाद करें है पाड़ लो पीपल को नीम को शीचल करता है इसको मत करते है यूथ कलेक्शन खाते गाओं खेतर के युवाओं की पहली पसंद शानदार वेराइटी के शर्ट दो सो निन्नानो रुपे और जिन्स केवल चार सो निन्नानो रुपे से शुरू बहतरीन कलर और डिजाइन के रेडिमेट कपडों की विशाल रेंज तो अब से कपडों की खरीदारी करें सिर्फ यूथ कलेक्शन से बहुत ही कम रेट में करें अपने को अप्टू डेट यूथ कलेक्शन होटल सावरियां पहलेस खाते गाओं